नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूटूब चैनल भक्ति ग्यानतियोहार में स्वागत है आज मैं आपको रिसी पंचमी की कथा सुनाने जा रही हूँ अगर आपको ये कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में सब्त रिशियों कीज़े अवश्य लिखे साथ ही अगर आप मे रह दिन सब्त रिशियों को समर्पित माना गया है इस दिन गंगा इसनान एवं दान देने का बिसीश महत होता है मानेता है कि रिशी पंचमी की कथा पढ़ने से जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं और पापों से मुक्ति मिलते हैं इस रिशी पंचमी की ब्रत कथा रिशी पंचमी की कथा के अंसार इस दिन जो भी स्वहागिन ब्रत रखती हैं उनके समस्त पाप दूर हो जाते हैं हिंदु धर्म की पौरानिक मानेता के अंशार एक इस्त्री को अपने माशिक धर्म की अबधी के दोरान घर तथा रसुई से जुड़े कई नियमों का पाल उद्देशे रिशी पंचमी का ब्रत किया जाता हैं अब सुनिए एक अथा सत्योग में बेधर्म नगरी में शेन जित नामक राजा हुए थे वह रिशियों के समान थे उन्हीं के राज में एक किसान परिवार रहता था किसान का नाम सुमित्र तथा उनकी पतनी का नाम जै खेती के कामों में लगी हुई थी तो वह रजश्वला हो गई उसको रजश्वला होने का पता लग गया फिर वीवे घर के कामों में लगी रही कुछ समय बाद वह दोनों इस्त्री पुरुस अपनी अपनी आयूब होकर मृत्ति को प्राप्त हुए किसान की पतनी दो कुति बिया बनी और किसान को रजश्वला इस्त्री के संपर्क में आने के कारण बैल की यौनी मिली क्योंकि रितु दोष्ट के अत्रिक्त इन दोनों का कोई अपराद नहीं था इसी कारण इन दोनों को अपने पूर्प जनम का समझत बिवरन याद रहा वे दोनों कुतिया और की रूप में उसी नगर में अपने बेटे सुचित्र के यहां रहने लगे धर्मात्मस उचित्र अपने अथितियूं का पूर्ण सत्कार करता था अपने पिता के स्राद के दिन उसने अपने घर प्रहमनों को भोजन के लिए नाना प्रकार के भोजन बनवाए जब उसकी पतनी किसी काम के लिए रसोई से बाहर गई हुई थी तो एक सर्प ने रसोई की खीर के बर्तन में बिस बमन कर दिया कुतिया के रूप में सुचित्र की मां कुछ दूर से यह सब देख रही थी पुत्र की बहू के आने पर उसने पुत्र को ब्रह्म हत्या के पाप से बचाने के लिए उस बरतन में मुह डाल दिया सुचित्र की पतनी से कुटिया का यह क्रत्य देखा न गया और उसने चूले में से जलती लगड़े निकाल कर कुटिया को मारी बेचारी कुतिया मार खाकर इधर उधर भागने लगी चौके में जो जूठन आदी बची रहती थी वैसव सुचित्र की बहु उस कुतिया को डाल देती थी लेकिन क्रोद के कारण उसने वहवी बाहर फिगवा दिया सब खाने का सामान फिकवा कर बरतन साफ करके दोवारा खाना बना कर ब्रहमनों को खिलाया रात्री के समय भूग से ब्याकुल होकर वैकुतिया बैल रूप में रह रहे अपने पूर पती के पास आकर बोली हे स्वामी आज तो मैं भूग से मरी जा रही हूँ बैसे तो मेरा पुत्र मुझे रोज खाने को देता था लेकिन आज मुझे कुछ नहीं मिला साम के बिस वाले खीर के बरतन को अनीक ब्रहम हत्या के भैसे छूगर उनके न खाने योकिकर दिया था इसी कारण उसकी बहु ने मुझे मारा और खाने को कुछ भी नहीं दिया तब वे बैल बोला तेरे पापों के कारण तो मैं भी इस योनी में आ पड़ा हूँ और आज बोजा ढोटे ढोटे मेरी कमर तूट गई है आज मैं भी खेत में दिन वर हलमी जुता रहा मेरे पुतर ने आज मुझे भी भूजन नहीं दिया और मुझे मारा भी बहुत मुझे इस प्रकार कश्ट देकर उसने इस राद को निस्फल कर दिया अपने माता पिता की इन बातों को सुचित्र सुन रहा था उसने उसी समय दोनों को भर पेट भूजन कराया और फिर उनकी दुख से दुखी होकर बन की ओर चला गया बन में जाका रिशियों से पूछा कि मेरे माता पिता किन कर्मों के कारण इन नीची योनियों को प्राप्थ हुए हैं और अव किस प्रकार से इनको इस योनियों से छुटकारा मिल सकता है तव रिशी बोले तुम इनकी मुक्ती के लिए पतनी सहित रिशी पंचमी का ब्रत धारन करो तथा उसका फल अपने माता पिता को दो भादरपद महिने की सुक्ल पंचमी को मुक्सुद करके मध्यान में नदी के पवित्र जल में इस्नान करना और नई रिश में कपड़े पहन कर अरुंधती सहित सब्तरिशियों का पूजन करना इतना सुनकर सुचित्र अपनी घर लोटाया और अपनी पतनी सहित बिदी भिधान से पूजन और ब्रत किया उसके पुन्य से माता पिता दोनों पसु यौनियों से छूट गए इसलिए जो महिला स्रदा पूर्वर रिसी पंचिमी का ब्रत करती है वे समस्त सांसारिक सुखों को भोग कर बैकुंठ को जाती है जैहु सब्तरिशियों के आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरू बताईए साथ ही मेरे वीडियो को जादा से जादा शेयर करिए धन्यवाद दोस्तो